दोस्तों वैसे तो नूरा फते ही अक्सर ही अपने डांस और फिल्मों में अपने आइटम नंबर्स को लेकर खुब जादा लाइम लाइट बटोरती हैं। लेकिन आज नूरा फते ही अपने डांस को लेकर नहीं बलकि उनके गुरू या निकी टारंस लूइस की ऐसी हरकत को लेकर लाइम लाइट बटोर रही है। नजर भी आते हैं लेकिन बीते दिनों डोनों का एक साथ में एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी जादा वाइरल हुआ था जिस पर की काफी जादा बवाल भी मचा हुआ है। नजर आ रही हैं। दरसल लोगों ने टारंस पर कई सारे मीम्स भी बनाए हैं और उनके इस हरकत पर जम कर उनका विरोध भी किया। इसके बाद पूरे मामले पर अब कॉरिग्राफर टारंस ने भी टोलर्स को एक करारा जवाब दे ही दिया है। तो वहीं टारंस के इस पोस्ट पर नोरा ने भी कॉमेंट किया है। कॉरिग्राफर टेरंस लूइस ने अपने इंस्ट्रग्राम पर नोरा फतेही के साथ एक तस्वीर भी शेयर की है जिसमें उन्होंने आक्ट्रस को अपनी गोद में उठा रखा है। के लिए और मुझ पर विश्वाय से रखने के लिए शुक्रिया नोरा फतेही। तो वहीं इस पोस्ट पर नोरा फतेही ने भी कॉमेंट करके लिखा। शुक्रिया टेरंस आज के दौर में जब सोशल मीडिया पर वीडियो मौफ किया जा रहा है और फोटोशॉप से एफेक्स डाल कर मीम बनाए जा रहे हैं। मुझे खुशी है कि आपने खुद को इस बारे में बिलकुल भी परिशान नहीं होने दिया और आप शांत बने रहे। ये वक्त भी जल्दी ही बीच चाएगा। आपने और गीता माम ने मुझे बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट दी है। ये जिन्दगी का एक बहतर अनुभव रहा है। आपको बता दे कि सोशल मीडिया पर टेरंस लुइस का एक वीडियो वारल हुआ है। जसमें कि शोक जज नोरा फतेही के बाक पोर्शन को वो आपती भी जताने लगा। आपको बता दे कि कुछ दिनों पहले ये खबर आई थी कि मलाइका अरोडा को कोरोना टेस्ट पॉजटिव पाय जाने के बाद नोरा फतेही ने इस शो को बतार जज जॉइन कर लिया है। तो वहीं जब से इस तरह के मीम सब सोशल मीडिया पर श सच आए नहीं हैं बलकि नोरा फतेही खुद ये बात कहे चुकी हैं कि ये वीजियो फॉटो शॉप किया है।